गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं doctor Manish Dudi, chemistry faculty CLC। आज बात कर रहे हैं अपन chemical bonding, coordination compound and S block के बारे में, जो अपना MID SESSION में पेपर हुआ है उसमें बात करें। पहला क्वेश्चन है अपने पास, which set contain no ionic species. निम्न में से किस समूह में आयनिक स्पीसीज नहीं है? देखिए इसमें पहले ऑप्शन में अगर अपन देखें तो एन एच फोर सी एल में अमोनियम और क्लोराइड के बीच में आयनिक बॉन्ड है, ये दोनों तो कोवलेंट है, तो यहाँ आयनिक आ गई। सेकंड ऑप्शन में देखें तो सी ओ टू कम्प्लीटली कोवलेंट है, सी सी एल फोर कोवलेंट है, सी एल टू कोवलेंट है, तो अपना आंसर आ जाएगा सेकंड। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं अपन। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखें, in which of the following all central atom surrounded atom bond is not of equal length, not of equal length. इसके लिए बात करें, निम्नलिखित में से किसमें सभी केंद्रीय परमाणु तथा उनके अपने चारों ओर के परमाणु के साथ बंद लंबाई में समान नहीं है। बेटा ये क्वेश्चन कहाँ से दिया गया है? ये क्वेश्चन बेंट रूल से दिया गया है। किससे? बेंट रूल से दिया गया है। बेंट क्या बोलता है, जो एक्सियल बॉन्ड होते हैं वो क्या होते हैं, बड़े होते हैं किसकी तुलना में, इक्विटोरियल बॉन्ड की तुलना में। तो अपन देखते हैं बेंट किसमें, एस पी थ्री डी संकरण देखें, S P three D hybridization देखें, इसमें S P three D hybridization है पर दोनों ही कैसे बंद है, अक्षीय बंद है। जब भी इसमें देखें S P three D two hybridization है, इसमें देखें S P three, S P three D hybridization है, तो अपना आंसर आ जाएगा थर्ड आ जाएगा, अपना आंसर आ जाएगा थर्ड। नेक्स्ट बात करते हैं, कह रहा है I three plus और I three minus have same. I three plus की बात करें बेटा, इसमें एस पी थ्री हाइब्रिडेशन है, दो सिग्मा दो लोन पेयर है। ठीक है, I three minus में बात करें, I three minus में S P three D hybridization है, S P three D hybridization है, इसमें दो सिग्मा तीन लोन पेयर है, दो सिग्मा तीन लोन पेयर है। तो ये कह रहे हैं क्या चीज सेम है, ज्योमेट्री सेम है नहीं, इसकी वी शेप होती है, इसकी लीनियर होती है, ज्योमेट्री सेम नहीं है, नंबर ऑफ लोन पेयर भी सेम नहीं है, इसमें तीन है, इसमें दो है, बॉन्ड एंगल भी सेम नहीं है, वी शेप है, ये लीनियर है, तो आंसर आ जाएगा अपना नन ऑफ these, तो आंसर आ जाएगा fourth. The correct sequence of the of decreasing number of pi bond is in the structure of H two S O three, H two S O four and H two S two O seven. बेटा एच टू एस ओ थ्री में देखें अपन तो इसमें बात करें H O S double bond O O H, H two S O four में देखें H O S double bond O double bond O O H, H two S two O seven में देखें H O S double bond O double bond O O S double bond O double bond O O H. यहाँ कितने पाई बॉन्ड है, यहाँ एक पाई बॉन्ड है, यहाँ कितने पाई बॉन्ड है, यहाँ दो पाई बॉन्ड है, और यहाँ देखिए कितने पाई बॉन्ड है, चार पाई बॉन्ड है। तो सबसे ज्यादा पाई बॉन्ड किसमें मिल रहे हैं अपने को, H two S two O seven में, फिर H two S O four में, फिर किसमें मिल रहे हैं, H two S O three मिल रहे हैं। तो अपना आंसर आ जाएगा फर्स्ट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
कह रहे consider X axis as the internuclear axis. देखिए बेटा ध्यान दीजिए क्या है, इंटरन्यूक्लियर एक्सिस कौन सी है, एक्स एक्सिस है। मतलब एक्स एक्सिस पर क्या बनेगा, सिग्मा बॉन्ड का निर्माण होगा, ठीक है। Which of the out following is correctly related to the strength of covalent bond. Covalent bond की स्ट्रेंथ देखें बेटा, तो ये क्या बनाएगा, ये तो पाई बॉन्ड बनाएगा, ये क्या बनाएगा, सिग्मा बॉन्ड बनाएगा, और ये भी क्या बनाएगा, पाई बॉन्ड बनाएगा। इन दोनों में डिफरेंस करें तो साइज छोटी होगी, साइज स्मॉल होगी तो ओवरलैपिंग ज्यादा होगी, बॉन्ड स्ट्रेंथ ज्यादा होगी। तो ये बॉन्ड स्ट्रेंथ ज्यादा होगी किसके कंपेयर में, इसके कंपेयर में। ये सिग्मा बॉन्ड है तो ये बॉन्ड स्ट्रेंथ ज्यादा होगी किसके कंपेयर में, इसके कंपेयर में। तो यहाँ से यहाँ जा रहे हैं तो डिक्रीज होना चाहिए, तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग हो गया। यहाँ से यहाँ देखें डिक्रीज हो रहा है, यहाँ से यहाँ डिक्रीज हो रहा है, यहाँ से यहाँ इंक्रीज हो रहा है, तो अपना ऑप्शन आ जाएगा सेकंड। नेक्स्ट बात करते हैं, the d orbital which are not involve in hybridization of central atom in I C L four minus. इसमें देखा S P three D two hybridization है, S P three D two hybridization. यहाँ डी कौन से काम ले रहे हैं बेटा, D x square Y square और डी जेड स्क्वायर काम ले रहे हैं, तो कौन से डी ऑर्बिटल अपन कभी काम नहीं लेंगे इनमें, तो अपना आंसर आ जाएगा फोर्थ, ठीक है, फोर्थ आंसर आ गया अपना। नेक्स्ट देखते हैं, the number of POP bond in cyclo trimetal meta है ये, मेटा फॉस्फोरिक एसिड। यहां भी अपन ने थोड़ा बेटा गड़बड़ है, ट्राई है, ट्राई है मतलब मेटा फॉस्फोरिक एसिड है, S three P three O nine हो जाएगा, S three P O three, S three P three O nine. इसकी स्ट्रक्चर कैसे आएगी, साइक्लिक स्ट्रक्चर आती है। मेटा ज्यादातर क्या स्ट्रक्चर बनाते हैं, साइक्लिक स्ट्रक्चर का निर्माण करते हैं, double bond O, double bond O, double bond O, O H, O H और ओ एच। तो अपने पास पीओपी बॉन्ड कितने हो गए, वन, टू और थ्री पीओपी बॉन्ड हो चुके हैं। कितने, थ्री पीओपी बॉन्ड अपने पास हो चुके हैं। तो अपन बात करें आंसर आ जाएगा अपना थर्ड आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट बात करें, which among the following attraction is strongest. Strongest है बेटा ये, ठीक है, प्रबलतम आकर्षण बल है, तो प्रबलतम आकर्षण बल अपने को किसमें मिलेगा, एच एफ और एच टू ओ के अंदर मिल जाएगा, क्योंकि ये दोनों डायपोल डायपोल हो गया, हाइड्रोजन बॉन्ड स्ट्रेंथ आएगी इसमें। ये आयन इंड्यूस्ड डायपोल हो गया, ये कौन सा हो गया, डायपोल इंड्यूस्ड डायपोल हो गया, और ये लंदन फोर्स हो जाएगा, तो अपना आंसर आ जाएगा फर्स्ट। नेक्स्ट बात करते हैं, कह रहे for the which of the following molecule significant mu not be zero. ये IIT-JEE main में आया हुआ क्वेश्चन है बेटा। यहाँ म्यू अपने को कितना मिलेगा, जीरो मिल जाएगा, क्यों एक दूसरे को क्या कर देंगे, कैंसिल आउट कर देंगे। यहाँ पर बेटा एस पी हाइब्रिडेशन है, तो ये कैसा रहेगा, लीनियर रहेगा, तो ये भी एक दूसरे को क्या कर देंगे, कैंसिल आउट कर देंगे, तो यहाँ भी म्यू कितना मिलेगा, जीरो मिलेगा। जबकि इनमें बात करें, ये यहाँ पर वी शेप है, यहाँ दो लोन पेयर है, ये यहाँ पर वी शेप है, वी शेप होगा तो यहाँ म्यू नॉट भी जीरो आएगा, जैसा ये है वैसा ही इसमें है, यहाँ भी म्यू नॉट भी जीरो आएगा, तो अपना आंसर आ जाएगा सी एंड डी, आंसर आ गया सेकंड। नेक्स्ट बात करते हैं, select the correct order L I F, N A F, L I F lattice energy. बेटा एक ग्रुप में टॉप टू बॉटम जाते हैं तो साइज पर डिपेंड करती है lattice energy. Top to bottom जाएंगे साइज क्या होगी, इंक्रीज होगी तो लेटिस एनर्जी डिक्रीज होगी, तो ये स्टेटमेंट अपना क्या हो गया, रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया, ठीक है। N I, N A B R, N A C L, N F, ionic character, ionic character तो जस्ट इसका ऑपोजिट आएगा। धनायन कैटायन का साइज कैसा होना चाहिए, कैटायन तो सेम, सेम है, इसमें एनायन का साइज क्या हो रहा है, इधर छोटा है तो इसमें आयनिक करेक्टर ज्यादा होंगे, तो ये स्टेटमेंट भी अपना रॉन्ग हो गया। आगे कह रहे पोलराइजेशन पावर, पोलराइजेशन पावर के लिए बिल्कुल ठीक है बेटा ये, क्योंकि इसमें स्यूडो इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन है, इन दोनों में इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन है, परंतु जो कैल्शियम है इसमें प्लस टू चार्ज और पोटेशियम पर प्लस वन चार्ज है, तो अपना आंसर आ जाएगा थर्ड आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं, select correct order about bond strength. ये बॉन्ड ऑर्डर से काउंट करेंगे। बॉन्ड ऑर्डर देखा बेटा, इसका कितना है, इसका आ जाएगा दो पॉइंट पांच, दो, इसका आ गया एक पॉइंट पांच, इसका क्या आ गया एक। अपने को तो 14 पर बॉन्ड ऑर्डर कितना मिलता है, तीन मिलता है, और 14 से जैसे जैसे आगे जाएंगे बॉन्ड ऑर्डर क्या होता जाएगा, डिक्रीज होता जाएगा पॉइंट फाइव से। 14 से नीचे आएंगे आठ तक पॉइंट फाइव से डिक्रीज होता जाएगा, दो चार छः आठ, इस पर दस और दस, दो पर एक, चार पर जीरो, छः पर एक, आठ पर जीरो, और बाकी जो आठ तक बीच में जो भी आता है उन सब पर कितना मिलता है अपने को पॉइंट फाइव मिलता है। तो बॉन्ड ऑर्डर ज्यादा, बॉन्ड ऑर्डर ज्यादा तो बॉन्ड स्ट्रेंथ ज्यादा, तो अपना आंसर आ जाएगा थर्ड आंसर आ जाएगा, कौन सा, थर्ड आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं कि which of the following oxy acid sulphur have the same number of S S linkage and S O linkage. बेटा इसके लिए बात करें, किसी भी ऑक्सी एसिड में एस एस लिंकेज की जो वैल्यू होती है एन माइनस वन होती है, कितनी होती है, एन माइनस वन होती है। तो अगर अपन किसी की स्ट्रक्चर बनाते हैं, एसओ बॉन्ड मैक्सिमम कितने हो सकते हैं, देखिए अपन मान लो फॉस्फोरिक, अ, स्ट्रक्चर बनाते हैं, यहाँ बीच में सब में क्या आएगा, एस एस आता जाएगा। जैसे ये ले लेते हैं अपन, तीन वाला लेते हैं, तो ये कितने आ रहे हैं, एक दो तीन चार पाँच छह। बाकी जैसे जैसे एस बढ़ते जाएंगे ये बीच में ही आएंगे। थायोनिक एसिड सीरीज है ये, कौन सी है, थायोनिक एसिड सीरीज है, इनमें बीच में ही एस एस बढ़ते जाते हैं। तो अपन बात करें एस एस बॉन्ड कितने होंगे, एन माइनस वन, ठीक है, ये हमेशा कितने रहेंगे, छह ही रहेंगे। तो एस की वैल्यू कितनी लें, सात लेंगे, तो एन एस एस बॉन्ड कितने आ जाएंगे, छह अपने पास आ जाएंगे, तो अपना आंसर आ जाएगा थर्ड आंसर आ जाएगा अपना। नेक्स्ट बात करते हैं, Which of the following alkaline earth metal sulphate has its hydration enthalpy greater than lattice energy? Hydration energy ज्यादा हो लैटिस एनर्जी से, इसका मतलब क्या है, कंपाउंड ज्यादा सोल्यूबल हो, कंपाउंड ज्यादा सोल्यूबल हो। कंपाउंड ज्यादा सोल्यूबल कौन सा होगा, सल्फेट की सोल्यूबिलिटी टॉप टू बॉटम जाने पर क्या होती है, डिक्रीज होती है, तो अपना आंसर आ जाएगा फोर्थ। सबसे ज्यादा सोल्यूबल कौन सा होगा, फोर्थ होगा, तो अपना आंसर आ गया फोर्थ। नेक्स्ट बात करें, करें in which change bond order and number of unpaired electron both are increase. बेटा 10 और 16 पर सबसे ज्यादा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं, दो दो एमओटी में सबसे ज्यादा 10 और 16 पर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे, तो उससे ध्यान रखें अपन। यहाँ पर कितने हैं, 0, यहाँ पर कितना आएगा अनपेयर्ड 1, पर बॉन्ड ऑर्डर क्या हो रहा है, डिक्रीज 3, और यहाँ पर कितना आ रहा है 2.5। ये कह रहे हैं दोनों ही चीजें क्या हों, इंक्रीज होनी चाहिए। इसमें देखें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन 2, इसमें कितना आएगा 1, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कम हो गया, ठीक है। इसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन 1, इसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन 0, इसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन 1, इसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन 2। बॉन्ड ऑर्डर की बात करें, इसमें बॉन्ड ऑर्डर 1.5, इसमें बॉन्ड ऑर्डर 2, तो दोनों ही चीजें क्या हो रही हैं, इंक्रीज हो रही हैं अपने पास, तो अपना आंसर आ जाएगा fourth. Percentage of p character in each orbital of central atom used for bonding in NH3, ये बेंट रूल पर बेस्ड है बेटा। इसमें वैसे तो sp3 hybridization है तो उसके हिसाब से 75 होना चाहिए, पर बॉन्ड एंगल 109 डिग्री 28 मिनट होगा तब 75% होगा, उससे डिक्रीज आएंगे बॉन्ड एंगल। तो लोन पेयर की ओर क्या जाने लग जाएंगे, एस करेक्टर जाने लग जाएंगे, तो बॉन्ड पेयर की ओर क्या आने लग जाएंगे, पी करेक्टर ज्यादा आने लग जाएंगे, तो अपना आंसर आएगा मोर देन 75% आंसर आ जाएगा कितना, मोर देन 75%। नेक्स्ट बात करते हैं, X and Y are, are two metal when burn in air, X form only oxide while Y form oxide and nitride. The metal X and Y can be. बेटा देखिए X क्या बनाता है, ओनली ऑक्साइड बनाता है, और एक जना क्या बनाता है, नाइट्राइड बनाता है। तो सेकंड ग्रुप वाले नाइट्राइड बनाते हैं और ऑक्साइड भी बनाते हैं, ठीक है। तो मैग्नीशियम हो गया, इसमें मैग्नीशियम है, सोडियम नाइट्राइड नहीं बनाता, पोटेशियम नाइट्राइड नहीं बनाता, सोडियम ओनली नाइट्राइड नहीं बनाता, सिर्फ क्या बनाता, ऑक्साइड बनाता। तो अपना आंसर आ जाएगा सेकंड आंसर आ जाएगा कौन सा, सेकंड। नेक्स्ट बात करते हैं, substance which is not required to in Solvay process. Solvay process में अपन CO2 का यूज करते हैं, NaCl का यूज करते हैं और वाटर का यूज करते हैं, अमोनिया का यूज करते हैं, पर SO2 का यूज सॉल्वे प्रोसेस में नहीं होता। सॉल्वे प्रोसेस वॉशिंग सोडा बनाने का मेथड है बेटा, वॉशिंग सोडा बनाने का मेथड है, तो अपना आंसर आ जाएगा फर्स्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं, Among the carbonate of alkali metal which one has highest thermal stability. बेटा टॉप टू बॉटम जाते हैं तो थर्मल स्टेबिलिटी इंक्रीज होती है, कार्बोनेट की थर्मल स्टेबिलिटी इंक्रीज होती है। मल्टी एटॉमिक जो कंपाउंड्स होते हैं, एनाइंस होते हैं, उनकी थर्मल स्टेबिलिटी फाइव पर डिपेंड करती है। और टॉप टू बॉटम जाते हैं, फाइव क्या होती है, डिक्रीज होती है। फाइव डिक्रीज होगी तो अपने पास थर्मल स्टेबिलिटी इंक्रीज होगी। इसमें अपने करेक्शन था आंसर में, तो आंसर आप कर लेना, फर्स्ट आंसर कर लेना, हाईएस्ट थर्मल स्टेबिलिटी किसकी आएगी, फर्स्ट की आएगी। नेक्स्ट बात करते हैं plaster of Paris. Plaster of Paris किसे कहा जाता है बेटा? Plaster of Paris C A S O four half H two O को कहा जाता है। इसे जिप्सम को हीट करके, जिप्सम होता है C S O four dot two H two O, इसको हीट करते हैं वन ट्वेंटी डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास, तो अपने पास ये बन जाएगा। यहाँ हाफ एच टू है, दो ले लिया तो अपने ये दो मोल में आ जाएगा, तो आंसर आ जाएगा अपना थर्ड। नेक्स्ट बात करें, compound having lowest melting point, बेटा हैलाइड के लिए इनकी बात करें तो एल आई सी एल कैसा होता है, कोवलेंट नेचर का होता है, इसलिए सबसे कम मेल्टिंग पॉइंट किसके आएंगे, एल आई सी एल के आएंगे, और फिर किसके आ जाएंगे अपने पास, के सी एल के, फिर आर बी सी एल के, सॉरी इनमें अगर मेल्टिंग पॉइंट देखें L I C L, N A C L, K C L, R B C L और सीजियम सी एल है। जो ये कोवलेंट है इसको पीछे भेज देते हैं, तो यहाँ मेल्टिंग पॉइंट का ऑर्डर क्या आएगा, एल आई सी एल का मिनिमम आएगा। मिनिमम किसका होगा, इसका होगा, तो अपना आंसर आ जाएगा, फर्स्ट आंसर आ जाएगा, which compound have minimum lowest melting point, तो आंसर आ जाएगा फर्स्ट। नेक्स्ट बात करते हैं, if Z axis is internuclear then which of the following overlap will form pi bond. बेटा जी ये एक्सियल डी ऑर्बिटल है, ये तो पाई बॉन्ड फॉर्मेशन करते नहीं है। ये पाई बॉन्ड कहां पर फॉर्मेशन कर सकते हैं, या तो एक्स एक्स पर कर सकते हैं या वाई एक्स पर कर सकते हैं। ये कहां पर कर सकता है, ये जेड एक्सिस पर क्या कर सकता है, पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन कर सकता है, तो अपने आंसर आ जाएगा थर्ड। ये किसका फॉर्मेशन करेगा, ये सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन करेगा, किसका, सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन करता है। नेक्स्ट बात करें, which of the set of species have same hybridization state but different shape. किसकी डिफरेंट शेप है, हाइब्रिडेशन कैसा है, सेम है। इसमें देखा sp हाइब्रिडेशन है, इसमें देखा sp2 है, तो ये तो रॉन्ग हो गया। इसमें देखा sp3 है, sp3d है, sp3d2 है, रॉन्ग हो गया। इसमें देखा इन तीनों में sp3 है, ठीक है, तीनों में sp3 है, पर इसकी शेप टेट्राहेड्रल, इसकी पिरामिडल वी शेप, तो अपना आंसर आ जाएगा थर्ड। इनमें देखें शेप सेम मिल रही है, हाइब्रिडेशन भी सेम है, तो आंसर अपना रहेगा थर्ड। नेक्स्ट बात करते हैं, Which is incorrect, पहला बात करें बॉन्ड ऑर्डर, तो O2 का बॉन्ड ऑर्डर कितना होता है दो, N2 का कितना होता है तीन। He2 minus and H2 plus bond order ये रॉन्ग, दोनों को बॉन्ड ऑर्डर सेम है पर बंध ऊर्जा किसकी ज्यादा है, H2 plus की, ये स्टेटमेंट भी रॉन्ग हो गया। HF and HI बंध सामर्थ्य बिल्कुल सही बात है। बंध लंबाई बात करें डबल बॉन्ड बड़ा होता है किससे, ट्रिपल बॉन्ड से, तो आंसर आपने रॉन्ग पूछा है इसने, तो अपना आंसर आ जाएगा फर्स्ट एंड सेकंड, मतलब फोर्थ में है, किसमें है, फोर्थ में। नेक्स्ट बात करें PCl4Cl है, PCl4Cl में कौन से कौन से बॉन्ड है बेटा, PCl4Cl में कोवलेंट बॉन्ड है, कोऑर्डिनेट बॉन्ड है, आयनिक बॉन्ड है। PS3 की रिएक्शन जब अपन किससे कराते हैं, HCl से कराते हैं, तो ये H plus और Cl minus इनके बीच में कौन सा बॉन्ड बनता है, कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनता है। इसमें कौन से बॉन्ड पड़े हैं, कोवलेंट बॉन्ड बने हैं, और फॉस्फोनियम आयन और क्लोराइड के बीच में कौन सा बॉन्ड बन जाता है, आयनिक बॉन्ड बन जाता है। अपना आंसर आ जाएगा फोर्थ। नेक्स्ट बात करें, in the conversion of N2 is, uh, is to N2 plus the electron will be lost from of the following molecular orbital. बेटा जो लास्ट इलेक्ट्रॉन N2 में जो होता है वो सिग्मा टू पी जेड में होता है, कहाँ, सिग्मा टू पी जेड में। तो अपन इलेक्ट्रॉन कहाँ से रिमूव करेंगे, सिग्मा टू पी जेड से रिमूव कर देंगे, तो अपना आंसर आ जाएगा second. Which of the following statement is false for O xenon O three F two? Hybridization of central metal line S P three D, बिल्कुल सही बात है। इसमें कितने, पांच सिग्मा है बेटा। The compound is non polar, देखो बेंट क्या बोलता है, हाई एन वाला ऊपर और नीचे एक्सियल पोजीशन पर, तो इसके म्यू का मान कितना मिल जाएगा अपने को, जीरो मिल जाएगा। यौगिक अध्रुवीय है, ये भी सही बात है। The compound has P pi D pi bond, ये भी बिल्कुल सही बात है बेटा, मैंने तुम्हें बता रखा है यदि सेंट्रल एटम में एस पी थ्री हाइब्रिडेशन है तो सारे के सारे पी पाई डी पाई बनते हैं, अगर एस पी टू है तो एक पी पाई पी पाई और एक पी पाई डी पाई बनता है। तो ये कह रहे हैं इस कंपाउंड है P pi P pi bond, ये रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया। S P three D hybridization है तो सारे के सारे P pi D pi bond का फॉर्मेशन हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं, which of the following species are not linear. ये आई टू है बेटा, I three sorry I three minus, तो इसमें S P three D hybridization है, सभी लीनियर होंगे। इसमें भी S P three D hybridization है, सभी लीनियर होंगे, I three minus है। ये एस पी हाइब्रिडेशन है, लीनियर होगा। जबकि सी एल ओ टू में बात करें एस पी टू हाइब्रिडेशन होता है बेटा, इसकी शेप कैसी आती है, वी शेप आती है। कैसी आती है, वी शेप। लोन पेयर इसमें एक बॉन्ड है, इलेक्ट्रॉन है, तो इसमें हाइब्रिडेशन आ गया, एस पी टू हाइब्रिडेशन आ गया। नेक्स्ट बात करें, Which among the following is most reactive? बेटा जी जो इंटर हेलोजन कंपाउंड्स होते हैं वो ज्यादा रिएक्टिव होते हैं किसके कंपेयर में, हेलोजन्स के कंपेयर में, सिर्फ F2 को छोड़कर सबसे ज्यादा F2 रिएक्टिव होता है, उसके बाद में इंटर हेलोजन कंपाउंड्स रिएक्टिव होते हैं। तो अपने पास आ जाएगा मैक्सिमम रिएक्टिव ICl आ जाएगा। ये भी क्वेश्चन आया हुआ क्वेश्चन है। नेक्स्ट बात करते हैं, in which molecule central atom show hybridization in ground state. बेटा जी बोरॉन फैमिली अपने मैक्सिमम सारे कंपाउंड, बोरॉन फैमिली अपने सारे कंपाउंड एक्साइटेड स्टेट में बनाती है। बेरिलियम भी एक्साइटेड स्टेट में बनाता है क्योंकि इस ग्राउंड स्टेट में अनपेड इलेक्ट्रॉन होते नहीं है। PCl5 excited state में बना हुआ है। आंसर आ जाएगा अपना फोर्थ। अमोनिया होता है, उसमें क्या होता है, ये ग्राउंड स्टेट में बनता है, इसमें एक्साइटेड स्टेट होते ही नहीं है। नाइट्रोजन, ऑक्सीजन एंड फ्लोरीन के पास एक्साइटेड स्टेट नहीं होती due to absence of vacant orbital. Next बात करते हैं, in which of the, which of this dative bond is not involve. बेटा प्रोटोनेशन ऑफ ईथर, जब भी प्रोटोनेशन होता है डेटिव बॉन्ड आता है, मतलब कोऑर्डिनेट बॉन्ड आता है। A L two C L six है, ये three centre two electron bond, four electron bond होता है, इसमें थ्री सेंटर फोर इलेक्ट्रॉन बॉन्ड होता है। इसमें भी क्या होता है, डेटिव बॉन्ड होता है। Dissolution of H C L in water, water में एच सी एल बनाएंगे, एच थ्री ओ प्लस बनेगा, इसमें कोऑर्डिनेट बॉन्ड है, ठीक है। जब बेंजोइक अम्ल का द्विलकीकरण करते हैं, डायमराइजेशन ऑफ बेंजोइक एसिड, इसमें बेटा हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनती है, यहाँ हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, तो अपना आंसर आ जाएगा फोर्थ, आंसर आ जाएगा फोर्थ। नेक्स्ट बात करें, which of the following give highest KP value. जो जल्दी टूटेगा उतनी जल्दी CO2 देगा और उसकी केपी वैल्यू उतनी ज्यादा होगी, तो केपी वैल्यू मैक्सिमम अपने जल्दी से जल्दी कौन टूटेगा, कार्बोनेट की thermal stability top to bottom जाने पर इंक्रीज होती है, तो सबसे जल्दी कौन टूटेगा, फर्स्ट टूट जाएगा अपने पास, आंसर आ जाएगा फर्स्ट। कह रहे था correct order of covalent character, ये इंपॉर्टेंट है बेटा याद रखना। यहाँ पर इसका जस्ट ऑपोजिट ऑर्डर आता है, यहाँ पर covalent character H G C L two में ज्यादा होते हैं क्योंकि इसकी पोलराइजेशन पावर ज्यादा होती है। यहाँ कोवलेंट बात करेंगे तो इसमें भी उल्टा आएगा, ऑपोजिट आएगा। यहाँ बात करें एयू की एयू की पोलराइजेशन पावर ज्यादा होती है किससे, कॉपर के कंपेयर में। और इनमें बात करें, इन दोनों में तो अपन देखेंगे टॉप टू बॉटम जाते हैं पोलराइजेशन पावर इंक्रीज होती है। इन दोनों में किसके बेस पर बात करेंगे, इन दोनों में इसमें स्यूडो इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन है, इसमें इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन, तो अपना आंसर आ जाएगा थर्ड आंसर आ जाएगा।
Choose the correct option for the following order. Basicity, बेटा एस हाइड्रा एसिड के लिए acidic nature top to bottom जाने पर इंक्रीज होती है, तो ये स्टेटमेंट क्या हो गया अपना, रॉन्ग हो गया। मेल्टिंग पॉइंट में बात करें तो मेल्टिंग पॉइंट अमोनिया का ज्यादा होता है, फॉस्फर, फॉस्फीन कहाँ जाती है, यहाँ आती है, तो ये स्टेटमेंट भी अपना रॉन्ग हो गया। बॉइलिंग पॉइंट की बात करें, अमोनिया का boiling point S B S three की तुलना में कम, कम होता है क्योंकि इसमें वीक हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, इसमें वीक हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल राइट है। थर्मल स्टेबिलिटी देखें तो thermal stability top to bottom जाने पर क्या होती है, डिक्रीज होती है, तो ये स्टेटमेंट भी रॉन्ग हो गया, तो अपना आंसर आ जाएगा थर्ड। नेक्स्ट बात करते हैं, करें identical structure of the following compounds are, identical structure देखें, इसमें एस पी थ्री हाइब्रिडेशन है, पिरामिडल है, एस पी थ्री है, पिरामिडल है, एस पी थ्री है, पिरामिडल है, जबकि इसमें एस पी टू है, इसमें एस पी थ्री डी है, इसमें तो ये तो बनता ही नहीं है, बहुत कम स्टेबल होता है, तो अपना आंसर आ जाएगा आइडेंटिकल स्ट्रक्चर PCl5, तो अपना आंसर आ जाएगा फर्स्ट, कौन सा आ जाएगा first, NCl3, PCl3 and ClO3 minus. Which of the following order is incorrect? Ionic character. बेटा जी ये तो कोवलेंट कैरेक्टर का ऑर्डर है, पॉजिटिव चार्ज बढ़ने पर कोवलेंट कैरेक्टर बढ़ते हैं, तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग हो गया। पोलराइजेबिलिटी, ध्रुवणता, बिल्कुल सही बात है, ध्रुवणता ज्यादा, जितना बड़ा एनायन होगा उसकी ध्रुवणता उतनी ज्यादा होगी, तो अपना स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। पोलराइजिंग पावर कौन सा इनकरेक्ट पूछा है, तो पहला ही अपना इनकरेक्ट हो गया है, आयनिक कैरेक्टर वाला इनकरेक्ट हो गया। पोलराइजेशन पावर देखें तो एल्यूमिनियम की ज्यादा होती है किससे, मैग्नीशियम से, मैग्नीशियम की ज्यादा होती है कैल्शियम से, कैल्शियम की ज्यादा होती है सोडियम से। <clears throat> कोवलेंट कैरेक्टर की बात करें, ये स्टेटमेंट भी अपना सही है, तो रॉन्ग स्टेटमेंट अपना कौन सा आ गया, फर्स्ट आ गया। नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, ठीक है। सेलेक्ट मोस्ट स्टेबल कॉम्प्लेक्स, बेटा कोऑर्डिनेशन CHEMISTRY का क्वेश्चन है, इसमें बात करें स्टेबल कॉम्प्लेक्स। बेटा देखो किलेशन जितना ज्यादा होगा, रिंग फॉर्मेशन जितनी ज्यादा होंगी, स्टेबिलिटी उतनी ज्यादा होगी। इसमें कोई रिंग फॉर्मेशन नहीं है, इसमें दो रिंग फॉर्मेशन हो जाएंगी, इसमें एक होगी, इसमें तीन रिंग फॉर्मेशन होगी, तो आंसर आ जाएगा अपना आ जाएगा fourth. Which of the following complex species is not expected to exhibit optical isomerism? क्या ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म कौन रिप्रेजेंट नहीं करती? नोट दे रखा है बेटा, ये कंडीशन बन गई बेटा M A three B three, facial and meridional, facial and meridional ये ऑप्टिकली इनएक्टिव होते हैं, इनएक्टिव होते हैं, ठीक है। तो अपना आंसर आ जाएगा फर्स्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं, Which of the following complex is paramagnetic with two unpaired electron. इसमें देखा जाए इसमें प्लस थ्री आया बेटा, अनपेड इलेक्ट्रॉन कितने आएंगे वन। इसमें बात करें प्लस टू है, अनपेड इलेक्ट्रॉन कितने आएंगे दो, वीक फील्ड लिगेंड है। इसमें बात करें क्या है D seven, unpaired elect plus two है ना ये, तो अनपेड इलेक्ट्रॉन आएंगे तीन। इसमें बात करें अनपेड इलेक्ट्रॉन आएंगे जीरो, ठीक है, क्यों डी एट है, स्ट्रॉन्ग लिगेंड है, तो अपना आंसर आ जाएगा सेकेंड आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं, in which of the following ambident ligand is bonded through nitrogen. इसमें बात करें ये तो एम्बिडेंट लिगेंड है ही नहीं, इसमें बात करें नाइट्रोजन है, एम्बिडेंट लिगेंड है ही नहीं, इसमें ओ एन ओ है, ये नाइट्राइटो है, यहां पर किससे जुड़ा हुआ है, ऑक्सीजन से जुड़ा हुआ है। यहां बात करें यहां किससे जुड़ा हुआ है, नाइट्रोजन से जुड़ा हुआ है, ये एस है बेटा, ये एस है, ठीक है, यहां नाइट्रोजन से जुड़ा हुआ तो अपना आंसर आ जाएगा fourth. Magnetic moment of complex, अच्छा क्वेश्चन है बेटा ये, ध्यान रखिए इसके बारे में। Magnetic moment of complex first में बात की जाए निकल यहाँ पर प्लस टू में है, तो डी एट बना हुआ बेटा, यहाँ स्ट्रॉन्ग फील्ड और वीक फील्ड लिगेंड का कोई फर्क पड़ेगा नहीं, अपने को पता है D eight D nine D ten coordination number छह हो तो हमेशा S P three D two hybridization होता है। कौन सा, S P three D two hybridization होता है। तो डी एट में अनपेड इलेक्ट्रॉन कितने आएंगे अपने पास, दो, दो का मतलब होता है अंडर रूट एट। सेकंड में बात करें, अगर इसमें भी देखें, इसमें प्लस थ्री है, इसमें क्या है प्लस थ्री है, क्रोमियम प्लस थ्री में है डी थ्री हुआ, D one D two D three में बेटा स्ट्रॉन्ग फील्ड और वीक फील्ड लिगेंड का कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, हमेशा D two S P three hybridization होता है, वो कंपेयरिंग वगैरह अपने को नहीं करवानी होती। तो इसमें अनपेड इलेक्ट्रॉन आएंगे तीन, अनपेड इलेक्ट्रॉन तीन आए, तीन का मतलब होता है अंडर रूट पंद्रह, कितना होगा अंडर रूट पंद्रह। इन दोनों के लिए बात करते हैं, यहां देखो प्लस टू में है फी, किसमें है प्लस टू में है, और ये क्या है स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, क्या है स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, ठीक है, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है तो इसमें कितना आ जाएगा अपने पास डी सिक्स है, क्या है डी सिक्स, डी सिक्स में स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड आया तो जीरो आ जाएगा, कितना आ जाएगा जीरो। तो अपने देखा फोर्थ का कितना है अंडर रूट पंद्रह, थर्ड का कितना है जीरो और फर्स्ट का कितना है अंडर रूट एट। तो आंसर इसमें बात करें अंडर रूट चौबीस आ जाएगा। पर इसके लिए बात करना आप कंफ्यूज होते हो, कोबाल्ट में अगर सारे के सारे एच टू ओ आते हैं तो यहाँ H two O strong field ligand की तरह बिहेव करता है, परंतु अगर कुछ एच टू ओ आ रहे हैं, कुछ एच टू ओ से नीचे वाले आ रहे हैं, तो यहाँ पर ये वीक फील्ड लिगेंड की तरह बिहेव करेगा। वीक फील्ड लिगेंड होगा तो कोबाल्ट प्लस थ्री में अनपेड इलेक्ट्रॉन कितने आएंगे अपने पास, अंडर रूट ट्वेंटी फोर आ जाएगा, कितना अंडर रूट ट्वेंटी फोर, तो अपना आंसर आ जाएगा फोर्थ। अच्छा क्वेश्चन था, ध्यान से देखना इसको। नेक्स्ट बात करते हैं, Which of the following compound is not coloured. बेटा तुम्हारे पास ऐसा क्वेश्चन आ जाए, NEET में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो कलर्ड के, तुम तो ऐसे देखना किसी में अनपेड इलेक्ट्रॉन नहीं है तो कलरलेस होगा और किसी में अनपेड इलेक्ट्रॉन तो कलरफुल होगा। इसमें बात की कॉपर प्लस टू में है, अनपेड इलेक्ट्रॉन कितना है एक, यहाँ कैडमियम प्लस टू में है, अनपेड इलेक्ट्रॉन कितने हैं अपने पास, डी एट, कैडमियम कितना हुआ जीरो अनपेड इलेक्ट्रॉन हो गया यहाँ पर, डी टेन हो गया, ठीक है। यहाँ बात करें, यहाँ तो कलरफुल हो जाएगा, ठीक है, तो अपना आंसर आ जाएगा फोर्थ, अपना आंसर आ जाएगा फोर्थ। नेक्स्ट बात करते हैं, फोर्थ नहीं सॉरी, उसमें आंसर अपना आएगा सेकंड आंसर आ जाएगा, कौन सा आ जाएगा, सेकंड आंसर आ जाएगा, क्योंकि इसमें अनपेड इलेक्ट्रॉन कितने हैं, जीरो हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात करें, एक complex K N M N F six has magnetic moment four point nine, मतलब अनपेड इलेक्ट्रॉन कितने हैं, चार है मेरे पास। अनपेड इलेक्ट्रॉन एम एन में चार कब होते हैं, जब डी फोर होता है, डी फोर होगा, डी फोर होगा तो एम एन पर ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी आएगी, तीन आएगी बेटा, कितनी आएगी, तीन, और साथ में एन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, तीन ही आ जाएगी, क्योंकि इस पर प्लस थ्री है तो इधर कितना आएगा माइनस थ्री, और यहाँ पर कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा, ठीक है, अपना आंसर आ जाएगा सेकंड। नेक्स्ट बात करते हैं, करें किस इलेक्ट्रॉनिक विन्यास में अधिकतम अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या उपस्थित होगी, इसमें कितने होंगे बेटा दो, इसमें कितने होंगे तीन, इसमें कितने होंगे दो, और इसमें कितने होंगे अपने पास चार, तो अपना आंसर आ जाएगा फोर्थ। तो टी टू जी में तीन पड़े हैं सिंगल सिंगल, और एक क्या पड़ा है इजी में पड़ा है, तो अपने आंसर आ जाएगा फोर्थ। नेक्स्ट बात करते हैं, which of the following complex will consume more equivalent of aqueous solution of AgNO3। AgNO3 किसमें कंज्यूम सबसे ज्यादा होंगे, जिसमें Cl अपने को ज्यादा मिलेंगे। Cl इसमें कितने मिल रहे हैं, तीन मिल रहे हैं बेटा, इसमें कोई मिल नहीं रहा Cl, इसमें दो मिल रहे हैं, तो सबसे ज्यादा कंज्यूम किसमें होंगे, फर्स्ट में होंगे, तो अपना आंसर आ जाएगा first. Which of the following is an example of homoleptic complex. Homoleptic जिसमें देने वाले लोन पेयर देने वाले साइट सेम हो, जिसमें लोन पेयर देने वाले साइट सेम हो, तो लोन पेयर देने वाले साइट इसमें क्लोरीन है नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन है क्लोरीन है, नाइट्रोजन है क्लोरीन है, परंतु इसमें सारे कौन है, नाइट्रोजन है, तो आंसर आ जाएगा second. The CFSE value of an octahedral complex कितनी दे रखी है, पॉइंट माइनस पॉइंट, ये माइनस है बेटा, यहाँ पर वो उधर छपा हुआ है, पॉइंट सिक्स डेल्टा जी है। इफ मेटल है ion is surrounded by weak ligand the magnetic moment can be, weak ligand है, इसके लिए अपन सीएफएससी के लिए क्या लिखते हैं, point delta G N T two G plus point six delta O N E G लिखते हैं, ठीक है। पेयरिंग एनर्जी की बात कर नहीं रहे, वीक फील्ड लिगेंड है तो यहाँ कितने ले लूं टी टू जी में, मैं यहाँ तीन ले लूं तो कितने हो जाएंगे एक पॉइंट दो, और इजी में कितने ले लूं, एक ले लूं, तो माइनस यहां पर माइनस का ये है, ये प्लस का होगा तो पॉइंट सिक्स डेल्टा ओ, तो कितना बच गया, पॉइंट सिक्स बच गया। तो अब देखिए अपने पास तीन तो टी टू जी में पड़े हैं और एक इजी में पड़े, टोटल कितने हुए चार। तो इसने क्या कहा है, कितना मैग्नेटिक मोमेंट आएगा, तो आंसर आ जाएगा फर्स्ट। नेक्स्ट बात करते हैं निकल C N four minus four. अब यहां पर आप कंफ्यूज हो गए, यहां पर निकल जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट में, निकल जीरो में तो three D eight four S two बनाना, ये एस टू कहां आ जाएंगे, यहां आ जाएंगे, तो क्या बन जाएगा थ्री डी टेन बन जाएगा। क्या बन जाएगा three D ten, three D ten बन जाएगा। तो सारे कैसे हो गए, अनपेड हो गया। हाइब्रिडेशन कौन सा आ गया, एस पी थ्री हाइब्रिडेशन आ जाएगा। कौन सा, एस पी थ्री। तो अपने पास एस पी थ्री किसमें रहेगा, एस पी थ्री में टेट्राहेड्रल शेप होती है, तो कौन सा आ जाएगा, सेकंड आंसर आ जाएगा। क्या, सेकंड अपने पास आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट बात करें, the number of isomer possible for complex K two P T C L B R S C N. बेटा अगर ये बात करें इसमें तो ये क्या बन रहा है, ये पी अपने पास एम ए टू बी सी बन रहा है। एम ए टू बी सी के कितने का बनते हैं, दो बनते हैं, परंतु इसमें लिंकेज आइसोमेरिज्म भी तो है, एक ये ऐसे भी तो हो सकता है K two P T C L B R two N C S, एक ये भी हो सकता है। तो दो तो इसके बन गए और दो इसके बन जाएंगे, तो टोटल अपने पास कितने हो गए, चार। तो इसने कितने क्या पूछा, टोटल पूछा, तो आंसर आ जाएगा थर्ड। नेक्स्ट बात करें, which of the following complex is the highest magnetic behaviour, highest magnetic behaviour count करना है अपने को, तो इसमें अपन देखेंगे अनपेड इलेक्ट्रॉन आप काउंट कर लोगे, अनपेड इलेक्ट्रॉन काउंट करोगे तो अपने पास आंसर आ जाएगा, अपना फर्स्ट आंसर आ जाएगा। कौन सा, फर्स्ट अपने पास आंसर इसमें आ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं अपन, लास्ट क्वेश्चन है अपने पास, कह रहा है nickel plus two PT plus two and zinc plus two के अमोनियम संकुल की ज्यामिति क्रमशः है। बेटा निकल अमोनिया के साथ, जिंक के साथ तो क्या बनाएगा, कोऑर्डिनेशन नंबर चार, पीटी के ना साथ प्लस टू में चार, परंतु यहाँ कैसी होगी, वर्ग समतलीय होगी, एक वर्ग समतलीय है, एक चतुष्फलकीय है। निकल के साथ अमोनिया क्या बना लेगा, अष्टफलकीय ज्यामिति बना लेगा, तो अपना आंसर आ जाएगा फर्स्ट आ जाएगा, कौन सा, फर्स्ट। तो अपने ये अपने पूरे क्वेश्चन कंप्लीट हुए, NEET लेवल का बिल्कुल पेपर था। मिलते हैं नेक्स्ट पेपर में, आज के लिए इतना ही, thank you.